मुख्य मंत्री नितीश कुमार दुर्गा पूजा के बाद आज जनता दर्बार कारिक्रम में मौजूद होंगे जनता दर्बार कारिक्रम में नितीश कुमार आज फडियादियों से मुलाकात करेंगे सीम नितीश आज उर्जा विभाग, जल संसादन विभाग, पत निर्मान विभाग, ग्रामिन विकास विभाग, लोग स्वास्त अभी यंतरन विभाग से जुड़े मामलों की सुनवाई करेंगे मुख्य मंद्री का जनता दर्बार कारिकरम सुभा 11 बजे शुरू होगा जनता दर्बार कारिकरम के दोरान COVID-19 गाइडलाइन्स का पालन करते हुए फर्यादी मुख्य मंद्री से मुलाकात कर पाएंगे इसके लिए जिला इस्तर से ही अब तयारी होती है पांच साल के अंतराल के बाद सीम नितीश कुमार ने जब जनता दर्बार कारिकरम की फिर से शुरूआत की तो इसका स्वरूब बदला हुआ है जनता दर्बार कारिकरम हर महीने पहले तीन सोमवार को आयोजित किया जाता है हर सोमवार को तैय विभागों से जुड़े मामलों काही निश्पादन मुख्य मंतुरी करते हैं इस महीने जनता दर्बार के लिए ये तीसरा सोमवार है आज सुनवाई के दोरान CM1 पड़्यावरन, भवन निर्बान, सूचना एवं जनसंपर्ग, नगर विकास, लगु जल संसाधन, पश्यू एवं मतस्य संसाधन, गन्ना विकास और सहकारिता, पंचायती राज जसे विभागों से जुड़े मामलों पर भी सुनवाई करेंगे समस्याओं का समाधान करवाएंगे, नितीश संबाद इस्तित परीशर में बनाए गए नए हॉल में लोगों की समस्याओं को सुनते हैं, इस दोरान वो लोगों की समस्याओं को सुनकर तुरन निश्पादित करने का निर्देश अधिकारियों को देते हैं, बता दे कि 5 साल के बाद करोना काल में शुरू किये जाने वाले जंता के दर्बार में मुख्यमंतरी कारिक्रम में फिलाल सिमित संख्या में ही लोगों को शामिल किया जाता है जंता दर्मार में शामिल होने के दिए लोगों को ऑलनाइन रेजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है सिमित संख्या में लोगों को बुलाए जाने के चलते रेजिट्रेशन करवाने के बावजूद लोगों को लंबा इंतिजार करना पड़ रहा है। लिहाजा वो जंता दर्बार कारिक्रम के बाहरी रह जाते हैं। मेरी बेटी एक बड़े घर के बहु बने। जिनों रेजिट्रेशन एक से डेर महीने पहले करवा लिया है। दरसल जंता के दर्बार में सीम कारिक्रम प्रतेक महीने के पहले तीन सोमवार को आयूजित किया जाता है। दिन में मुख्य मंत्री कई लोगों से मिलते हैं और उनकी समस्याओं को सुनते हैं। झाली कर दो आयूण को से जाता है।